नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे H N Acharya jagendra Mishra में। सोमवती Amavasya के दिन एक चीज़ जरूर खा लेना, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। दोस्तों, इस बार 30 मई को सोमवती Amavasya है। सोमवती Amavasya को सर्वश्रेष्ठ Amavasya कहा गया है। शास्त्रों के अनुसार सोमवती Amavasya पर किए गए पूजा उपाय, स्नान दान, श्राद्ध तर्पण अन्य Amavasya की तुलना में कई लाख गुना अधिक पुण्य फलदायी होते हैं। सूर्य ग्रहण के दौरान कुरुक्षेत्र में जो पुण्य फल प्राप्त होता है वही सोमवती Amavasya पर भी प्राप्त होता है। यह Amavasya भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ साथ भगवान शिव, माता पार्वती और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। सोमवती Amavasya पर यानी कि कई सारे इस बार दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इस बार की सोमवती Amavasya बहुत ही खास है। इस बार सोमवती Amavasya के दिन बहुत ही अद्भुत और विलक्षण संयोग बन रहे हैं। ये संयोग लगभग 30 सालों के बाद बन रहे हैं। वैसे तो प्रत्येक माह के Amavasya तिथि आती है, लेकिन ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की जो Amavasya तिथि है, इस दिन वट सावित्री Amavasya भी है और इस दिन शनि जयंती भी मन, यानी कि सूर्य के पुत्र जो शनिदेव है उनका प्रागट्य भी हुआ था, इसलिए इस दिन शनि जयंती भी मनाई जाएगी। वो दोस्तों, खास बात तो यह कि इस बार की सोमवती Amavasya बहुत ही खास है, क्योंकि इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। दोस्तों, सोमवती Amavasya का आरंभ 29 मई 2022 रविवार को दोपहर दो बजकर पचपन मिनट से हो जाएगा, जो कि 30 मई 2022 सोमवार को शाम को 5 बजे तक Amavasya तिथि रहेगी, जो कि ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की जो Amavasya होती है उस दिन सौभाग्यवती महता माताएँ और बहनें अपने पति की लंबी आयु के लिए वट सावित्री Amavasya का व्रत भी रखती हैं। कुछ माताएँ बहनें 3 दिवसीय व्रत रखती हैं और कुछ माताएँ 2 दिवसीय, लेकिन अधिकतर 1 दिवसीय व्रत रखती हैं। दोस्तों, इस बार की Amavasya बहुत ही खास है। दुर्लभ शुभ संयोग राजयोग का निर्माण हो रहा है और जो वट सावित्री Amavasya का व्रत रखती हैं वो अपने पति की लंबी आयु की कामना के लिए वट वृक्ष की पूजन अर्चन करती हैं इस सोमवती Amavasya के दिन। दोस्तों, इस बार यह है ज्येष्ठ Amavasya सोमवार के दिन पड़ने के कारण इसे सोमवती Amavasya भी कहा जा रहा है। इस बार कई सारे अद्भुत और दिव्य दिव्य एवं दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। Amavasya का महापर्व चूँकि सूर्य उदय व्यापनी मध्याह्न व्यापनी जो Amavasya रहेगी वो 30 मई को सोमवार के दिन रहेगी और सोमवार के दिन जब Amavasya आती है तो इसे सोमवती Amavasya कहा जाता है। इस बार 30 मई 2022 सोमवार के दिन वट सावित्री Amavasya, सौभाग्यवती यानी कि सोमवती Amavasya तथा शनि जयंती एवं सर्वार्थ सिद्धियोग का महासंयोग का निर्माण हो रहा है। इस महासंयोग में यदि हम जो बताने जा रहे हैं कि आपको उन दो वस्तु यानी कि एक वस्तु को जो खा लेंगे एक चीज़ को खा लेंगे तो निश्चित तौर पे आपके घर में अष्टलक्ष्मी जी का निवास होगा, स्थिर लक्ष्मी जी का निवास होगा। पूरे साल आपके घर में रुपए पैसों की कमी नहीं होगी। अगर आप सोमवती अमावस्या के दिन एक चीज़ खा लेंगे तो। सोमवती अमावस्या के दिन एक चीज़ खा लेने से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। दोस्तों, अमावस्या तिथि के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि Amavasya तिथि के दिन, चूँकि इस बार सोमवती अमावस्या है, सोमवार के दिन, इसलिए इस दिन यानी कि बट वृक्ष की पूजा भी की जाएगी और चूँकि बट सावित्री भी है और पीपल वृक्ष की भी पूजा की जाएगी और साथ ही साथ इस दिन बता दें कि शनिदेव की भी पूजा की जाएगी। दोस्तों, इस दिन का विशेष जो शुभ मुहूर्त होगा बट वृक्ष के पूजन करने का, वो मुहूर्त रहेगा तीस मई सोमवार को सुबह छः बजे से लेकर सुबह साढ़े सात बजे तक। पहला और अगला यानी दूसरा जो शुभ मुहूर्त होगा सुबह नौ बजे से सुबह दस बजे तक और तीसरा रहेगा दोपहर एक बजकर तीस मिनट से लेकर शाम छः बजे तक रहेगा। दोस्तों, इस दिन पीपल के वृक्ष की भी पूजा की जाएगी। सबसे पहले तो सुबह जल्दी उठें और स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। फिर आप इस दिन यानी कि चाहें तो सत्यवान और सावित्री की कथा भी यानी कि सुने, क्योंकि इस दिन इनकी कथा सुननी चाहिए और इनको एक स्थान पर स्थापना भी करनी चाहिए और इन्हें सजाना चाहिए। और जैसे कि रोली, चावल, अबीर, गुलाल आदि वगैरह यानी कि ज़रूर और जनेऊ जोड़ा ज़रूर यानी कि करें। और ब्रह्मा जी की इस दिन पूजा अर्चना की जाती है, क्योंकि इस दिन वट सावित्री की पूजा भी की जाएगी। सबसे खास बात तो ये दोस्तों कि इस बार की सोमवती अमावस्या बहुत ही खास है, कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग में आ रही है। सोमवती अमावस्या के दिन भगवान विष्णु जी की पूजा अर्चना करें और माता लक्ष्मी जी की। आप सूर्योदय से पहले उठें और नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें, फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की आप पूजा जरूर करें। दोस्तों, इस बार की यह ज्येष्ठ अमावस्या यानी कि सोमवती अमावस्या बहुत ही खास है, क्योंकि इस दिन कई ग्रहों के राजयोग और दुर्लभ शुभ संयोग का निर्माण हो रहा है। इस दिन शनिदेव अपनी स्वयं की राशि कुंभ राशि में है और इनका इस दिन जन्म यानी प्रागट्य भी हुआ था और इस दिन कई सारे अद्भुत राजयोग दुर्लभ शुभ संयोग के बनने से इस बार की सोमवती अमावस्या बहुत ही खास है। अगर इस दिन सोमवती अमावस्या के दिन आप पितरों की आत्मा के लिए अगर श्राद्ध तर्पण भी करते हैं तो विशेष कृपा बरसेगी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा इस दिन विधि विधान से करें। उनके सामने एक दीपक जलाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय और माता लक्ष्मी जी के ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करने के बाद फिर यथासंभव योग्य हो सके तो कुछ दान जरूर करें। पितरों के श्राद्ध तर्पण के लिए इस दिन आप यानी कि यथा योग संभव करें और उपाय करें और साथ ही साथ दान करें, जैसे कि इस दिन काले तिल का दान करें जो सर्वश्रेष्ठ माना जाता है।
दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन आपको दो चीज यानी कि एक चीज़ का सेवन कर लेना है। यह एक चीज़ अगर खा लेते हैं तो आपके घर में पैसों की कमी कभी नहीं होगी और माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की सदा आपके घर में कृपा बरसेगी। दोस्तों, इस दिन आप आम का फल जरूर खा लीजिएगा, आम का फल या फिर खीर। जी हाँ दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन आपको आम का फल खाना है या फिर आप खीर बना लें। खीर जब बनाएंगे तो माता लक्ष्मी को भोग जरूर लगाएं। ध्यान रखिएगा, सबसे पहले आप माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाएं। और चूँकि केला पीला होता है तो पीले वस्तु भगवान विष्णु को प्रिय, इसलिए इन्हें भी उस दिन जरूर चढ़ा दें। फिर इस यानी कि आम को, पका हुआ आम को आप यानी कि खाना है और खीर बना के खाना है। इन दो में से कोई भी एक चीज़ खा लें और खीर बना के आप उसमें दो लौंग दो इलायची डाल दें और अपने परिवार के साथ वितरण करें प्रसाद के रूप में। तो इससे अगर आप खीर खा लेते हैं या फिर आम खा लेते हैं तो माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का असीम कृपा बरसेगी। कभी भी धन की कमी नहीं होगी और पूरे साल जमकर पैसे आएंगे, पैसे की आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। आप इस दिन यानी कि विशेष रूप से दीन दुखियों को आप दान जरूर करें। यथायोग संभव इस दिन आप चाहें तो गुड़ तिल गुड़ तिल और घी से बने लड्डू भी खा सकते हैं। काले तिल, गुड़ और घी को बना लें लड्डू और इसका भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन आम और खीर का सेवन जरूर कर लें इस दिन सोमवती अमावस्या के दिन, तो विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों, ये चीज़ें खाने से आपके घर में पूरे साल माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा जय माता दी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय शनिदेव।